Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. तो चलिए आज बॉडी को डिटॉक्स करते हैं। और बॉडी को डिटॉक्स करने की ज़रूरत है या नहीं, ये आपको आपकी बॉडी ही बता देती है। बहुत से साइन आपकी बॉडी आपको देना शुरू कर देती है जब वो टॉक्सिक हो जाती है। जैसे कि सुबह उठते ही आप लो फील करते हैं या हर वक्त थके थके से रहते हैं। स्किन रिलेटेड कोई प्रॉब्लम, फेस पे एक्ने, स्कार्स, पिंपल्स एक्सेट्रा। अगर आपका डाइजेस्टिव सिस्टम डिस्टर्ब हो रहा है, लाइक आप ज़्यादा ब्लोटिंग फील कर रहे हैं, कॉन्स्टिपेशन है या फिर डायरिया। अननेसेसरी अगर आप हेडेक फील करते हैं या फिर बैक पेन। डाइट, एक्सरसाइज सब कुछ फॉलो करते हुए भी वेट लूज़ नहीं हो रहा, it means you need to detox your body. अगर इनमें से कोई साइन भी नहीं है तो भी आपको अपने इंटेस्टाइन को खाली करना बहुत ज़रूरी है, ताकि इन फ्यूचर आपको ऐसी कोई प्रॉब्लम फेस ना करनी पड़े, क्योंकि बहुत सारी बीमारियां इन टॉक्सिन की वजह से ही जन्म लेती हैं। वैसे तो अगर आप इस डाइट प्रोसेस को दो या तीन दिन तक फॉलो करेंगे तो ज़्यादा बेनिफिशियल होगा, क्योंकि ये डाइट प्लान आपको भूखा तो बिल्कुल नहीं रखेगा, आप आराम से कर सकते हैं, बट एनर्जी लेवल बिल्कुल हाई रहेगा ऐसा मैं नहीं कहूँगी, क्योंकि आपको कैलोरी डेफिसिट में जाना है, जिसमें एनर्जी प्रोवाइड करने वाली कोई भी चीज़ जैसे कि शुगर, टी, कॉफ़ी, कार्बोहाइड्रेट्स जिसमें कि राइस, रोटी आप नहीं ले सकते। इसके अलावा डेयरी प्रोडक्ट्स लेना भी मना है। सो, अगर आप तीन दिन इस डाइट को लेना चाहते हैं तो आपको अपनी बॉडी और माइंड को बिल्कुल रिलैक्स रखना होगा। लाइक कोई भी ऐसा काम जिसमें ज़्यादा एनर्जी कंज्यूम हो उसे अवॉइड करें। बट मेरी तरह अगर आपकी रूटीन फैमिली को मैनेज करना है, वीक में या दस दिन में एक बार आप कर सकते हैं। सो, जैसा कि मैंने कहा, आज का दिन बॉडी को ही नहीं माइंड को भी डिटॉक्स करना है। So no phone, no TV, जहाँ तक हो सके साइलेंट रहें, क्योंकि साइलेंट रहने से आप दुनिया को बेटर ऑब्जर्व कर सकते हैं। So try to keep your mind away from negative thoughts. जिस दिन भी आप अपनी बॉडी को डिटॉक्स करने का प्लान करें, उससे एक दिन पहले अपना डिनर शाम को सात बजे से पहले पहले ले लें और अपने नेक्स्ट मील में कम से कम सिक्सटीन आवर्स का गैप रखें, ताकि आपकी बॉडी ऑलरेडी हीलिंग प्रोसेस शुरू कर दे। दिन की शुरुआत करेंगे डिटॉक्स वाटर बनाने से, क्योंकि कोशिश यही रहेगी कि पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। डिटॉक्सिफिकेशन किडनी और लीवर हैंडल करते हैं। सो जितना ज़्यादा हम LiQWYD कंज्यूम करेंगे उतने ही हमारे टॉक्सिन्स फ्लश आउट होंगे। जितनी बार भी प्यास लगे यही पानी कंज्यूम करें। और इसे बनाना भी कोई मुश्किल काम नहीं, आप चाहें तो इसे रोज़ बना के रोज़ पी सकते हैं। सुबह सबसे पहले उठ के मैं इसीलिए इसको बना रही हूँ क्योंकि दो घंटे में ये पानी रेडी हो जाएगा, तो उसके बाद हम इसे पीना शुरू कर सकते हैं। तो एक खीरे को पतले पतले स्लाइसेस में मैंने कट कर लिया है, साथ ही एक नींबू लिया है, उसे भी सेम वे में पतले स्लाइसेस में ही काट लेंगे और उसी जार में डाल देंगे। साथ ही उसमें डाल देंगे कुछ पुदीने के पत्ते और डाल देंगे बहुत सारा पानी। लिड लगा के इसे साइड रख देंगे और दो घंटे में ये पीने लायक हो जाएगा। तो जैसा कि मैंने पहले कहा, जब भी प्यास लगे तो यही पानी पीना है। एक ग्लास पानी इसमें से निकालें तो एक ग्लास साफ पानी वापस इसमें डाल दें और इस प्रोसेस को आप 24 आवर्स तक कर सकते हैं।
Detox वाटर तो हमने बना के साइड रख दिया है। अब हम बनाएंगे अपनी मॉर्निंग का पहला ड्रिंक, एज ऑलवेज नींबू पानी। आज मैं उसमें डाल रही हूँ फ्रेश एलोवेरा जेल और फ्रेश लीफ मैं काट के ले आई हूँ। इसे पील करना कुछ ज़्यादा मुश्किल नहीं होता। पहले इसकी साइड्स को रिमूव करेंगे, उसके बाद ऊपर के पार्ट को पील करेंगे। नीचे के पार्ट को हम ऐसे ही छोड़ देंगे ताकि उसे हैंडल करना ईजी रहे और छोटे-छोटे पीसीस में इसको काटते जाएंगे और ग्राइंडर जार में डालते जाएंगे। एलोवेरा जूसेस भी मार्केट में मिल जाते हैं, आप चाहें तो वो भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ्रेश का तो कोई कंपैरिजन नहीं। मैं लेमन हमेशा थोड़े से गर्म पानी में ही लेना पसंद करती हूँ। आप चाहे तो ठंडा पानी भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन फ्रिज का पानी यूज़ ना करें। और आपके इस क्लिनजिंग ड्रिंक में two to three tablespoon lemon juice होना चाहिए, तो लेमन डालते वक्त कंजूसी बिल्कुल ना करें। और उसके बाद मैंने इसमें डाल दिया है एलोवेरा जेल, जिसको मैंने ग्राइंड करके उसका जूस बना लिया था। उसके बाद उसमें डाला है थोड़ा सा दालचीनी पाउडर, साथ ही डाल देंगे थोड़ा सा गर्म पानी और आपका मॉर्निंग ड्रिंक रेडी है। शुगर मैंने पहले ही मना किया है, शुगर आप बिल्कुल नहीं ऐड कर सकते, वैसे भी ऐड नहीं करना चाहिए जब आप लेमन वाटर बनाते हैं। आप चाहें तो थोड़ा सा रॉक सॉल्ट ज़रूर ऐड कर सकते हैं। इस दिन आपको कोई भी इंटेंस वर्कआउट करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत ही नॉर्मल से आसन्स जिनमें आप कंफर्टेबल फील करें कर सकते हैं, लेकिन करें ज़रूर, क्योंकि योग बॉडी को टायर्ड नहीं रिलैक्स करता है और आज आपको रिलैक्स होने की ही ज़रूरत है। उसके बाद कुछ देर प्राणायाम, क्योंकि योग आसन्स अगर एक्सटर्नल ऑर्गन्स पे काम करते हैं तो प्राणायाम इंटरनल ऑर्गन्स को क्लीन करता है। और इस सब के बाद do meditation for some time. आज ब्रेन के सारे टॉक्सिन्स यानी कि बैड थॉट्स को निकाल बाहर करें। Relax your mind by focusing on your breath. और भी ज़्यादा बेहतर होगा अगर आप मेडिटेशन शवासन में करें। ग्यारह साढ़े ग्यारह के अराउंड आपको अपना ब्रेकफास्ट लेना है और आपके ब्रेकफास्ट में होने चाहिए वैरायटी ऑफ फ्रूट्स। डेली हम सब एक या दो ही फ्रूट कंज्यूम करते हैं, लेकिन आज के दिन आपको अपना कोई भी मील बोरिंग ना लगे, इसीलिए मैं आपको एडवाइस करूंगी कि आप अपने ब्रेकफास्ट में अपनी पसंद के at least five to six fruits add करें। वैसे भी फ्रूट्स एसेंशियल विटामिन्स और मिनरल्स का पावर हाउस होते हैं, जो आपको ज़रूरी एंटीऑक्सीडेंट्स भी प्रोवाइड करते हैं। एंड येस, बॉडी को डिटॉक्स करने का ईजी वे तो है ही। सिंपली उन्हें अपनी चॉइस के अकॉर्डिंगली चॉप करें and eat fruits as much as you can. Over eating is always bad, but fruits खाते वक्त अगर ओवर ईट हो भी जाए तो कोई बात नहीं। बिना इनमें कुछ ऐड किए एक बड़ा बोल मैंने फ्रूट्स का बना लिया है। अब जो भी फैमिली में मुझे ज्वाइन करना चाहे वो कर सकता है, लेकिन सब लोग ब्रेकफास्ट कर चुके थे, लेकिन विशाल ने एंट्री ली और बाय the chance वो भी उस दिन डिटॉक्स कर रहा था, तो उसने मुझे ज़रूर ज्वाइन किया।
फ्रूट्स के अलावा आप फ्रूट स्मूदी भी बना सकते हैं, जिनमें फ्रूट्स के साथ साथ कुछ खीरा और पालक के पत्ते भी ऐड करें, लेकिन मिल्क या कर्ड ऐड करने की बजाय थोड़ा सा पानी ऐड करें और ग्राइंड कर लें। आप चाहें तो नॉर्मल पानी की बजाय कोकोनट वाटर भी ऐड कर सकते हैं। स्मूदी भी आपको काफ़ी टाइम तक फुलफिल करवाती है। अब बारी आती है लंच बनाने की। दो बजे के राउंड आपको अपना लंच लेना है और लंच में हम लेंगे स्टीम्ड वेजिटेबल्स और इसके लिए आपको किसी स्पेशल स्टीमर की ज़रूरत नहीं है। एक छन्नी सबके घर में होती ही है, जिस भी बर्तन में वो ठीक से फिट हो जाए उसमें पानी डाल दें। पानी बॉयल होने लगे तो छन्नी में अपनी पसंद की वेजेस डाल दें। मैंने यहाँ पे गाजर, गोभी, ग्रीन बीन्स, लौकी, तोरी और मटर ऐड किए हैं। कवर करके चार से पाँच मिनट तक हाई फ्लेम पे पकने दें और स्टीम्ड वेजिटेबल्स रेडी हैं। वेजिटेबल्स को स्टीम करने से उनका कलर और न्यूट्रिशन वैसे का वैसे ही बना रहता है। थोड़ा सा इन वेजिटेबल्स को ठंडा होने दें, उसके बाद मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पुदीने के कुछ पत्ते, थोड़ा सा रॉक सॉल्ट, थोड़ा सा ब्लैक पेपर पाउडर मैंने ऐड किया है। साथ ही आप डाल सकते हैं एक tablespoon apple cider vinegar. इन सबको अच्छे से मिक्स करें और इंजॉय योर डिलीशियस लंच। और अगर मैं डिलीशियस कह रही हूँ तो वाकई में वो डिलीशियस है और साथ ही हमारे मसाले और ऑयल से भरे हुए मील से कहीं ज़्यादा हेल्दी भी। तो चलिए अब बना लेते हैं शाम की चाय। लेकिन चाय तो आज मना है ना? बिल्कुल मना है, लेकिन वो चाय जिसमें हल्का सा भी कैफीन है। हम पियेंगे घर में बनी हुई हर्बल टी, जिसे हम बनाएंगे फ्रेश हर्ब्स के साथ। तो ऐड करेंगे लेमन ग्रास, पुदीना पत्ता, तुलसी के पत्ते, अजवाइन पत्ता, अदरक का एक छोटा सा पीस, थोड़े से कड़ी पत्ता भी ज़रूर ऐड कर लें, मैं भूल गई हूँ। इन सबको थोड़ा सा कूट लेंगे ताकि इनका इफेक्ट पानी में अच्छे से आ सके। और जब पानी अच्छे से बॉयल हो जाए तो उसमें डाल देंगे कुछ गुलाब के पत्ते, साथ ही सौंफ और इलायची का पाउडर और वो सारे हर्बल लीव्स जिनको हमने क्रश किया है। नॉर्मली जो ग्रीन टी हम पीते हैं उसमें कुछ अमाउंट ऑफ कैफीन तो होता ही है, लेकिन ये free of cost green tea आपको मिलेगी with no caffeine and with lots of benefits. तीन से चार मिनट इसे अच्छे से बॉयल होने दें और गरम-गरम इस टी को एंजॉय करें। और टी टाइम में आज मेरी कंपनी सिर्फ मम्मा कर रहे हैं। तो चलिए अब बना लेते हैं आज का लास्ट मील यानी कि डिनर, जो कि मिनटों में तैयार हो जाएगा। तो डिनर में हम लेंगे वेजिटेबल सूप, जिसके लिए एक पैन में एक लार्ज कप मैंने पानी का ऐड किया है और अपनी पसंद की वेजिटेबल्स आप डाल दें। साथ ही डाला है थोड़ा सा तेज पत्ता और अदरक के कुछ पीसेस। मैंने गाजर, गोभी और मटर ऐड किए हैं। आप चाहें तो थोड़े से आलू इसमें ऐड कर सकते हैं, लौकी ऐड कर सकते हैं, तोरी ऐड कर सकते हैं या फिर कद्दू भी। दस मिनट इन्हें मीडियम फ्लेम पे पकने दें। उसके बाद ठंडा करके हम इन्हें ग्राइंड कर लेंगे। और एक बार ग्राइंड करने के बाद इसमें डाल दें थोड़ा सा नींबू, साथ ही डाला है थोड़ा सा rock salt, black pepper powder और एक बार दोबारा इसे ग्राइंड करें तो आपका थिक वेजिटेबल सूप रेडी है। हरे धनिया के साथ गार्निश करें और एंजॉय करें। हेल्दी लाइफ हम सब चाहते हैं, क्योंकि हेल्थ अच्छी ना हो तो दुनिया में कोई भी चीज़ खूबसूरत नहीं लगती और दुनिया को देखने का हमारा नज़रिया भी कुछ नेगेटिव सा ही हो जाता है।
लेकिन अच्छी हेल्थ के लिए कुछ चीज़ें अपनी लाइफ में निकालनी और कुछ ऐड भी करनी पड़ती हैं। और टाइम टाइम पे बॉडी को डिटॉक्स करना अगर ऐड कर लें तो इसका मतलब है कि हम अपनी हेल्थ की केयर करते हैं। लेकिन एक दिन डिटॉक्स करके बाकी के दिन अगर अनहेल्दी फूड्स के साथ अपनी बॉडी को टॉक्सिक करते रहें, वो भी सही नहीं। अपनी पसंद का खाएं ज़रूर, लेकिन उसका कुछ हिसाब भी रखें। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.